Hello everyone, welcome to pharmacy classes. आज हम लोग इस वीडियो में स्टडी करने वाले हैं drops के बारे में, जो कि इंटरनल यूज़ के लिए है। साथ ही हम ड्रोजेस के बारे में स्टडी करेंगे जो कि इंटरनल यूज़ के लिए होता है। ये सबसे पहले हम drops के बारे में स्टडी करते हैं इंटरनल यूज़ के लिए। ये जो drops होता है ये monophasic liquid dosage form का एग्जाम्पल्स होता है। Monophasic liquid dosage form का मतलब होता है जो भी हमारा सॉल्यूट एवं सॉल्वेंट है ये आपस में कम्प्लीटली डिजॉल्व है और इसको हम फिल्टर पेपर की मदद से सेपरेट आउट नहीं कर सकते। साथ ही हम माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशंस के थ्रू हम ये आइडेंटिफाई नहीं कर सकते या फिर ये डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते कि कौन सा पार्टिकल सॉल्यूट है एवं कौन सा सॉल्वेंट है। तो ऐसे सिस्टम का monophasic liquid dosage forms कहते हैं। और ये जो drops होता है ये monophasic liquid dosage form का एग्जाम्पल्स होता है जो कि एक लिक्विड प्रिपरेशंस होता है ओरल एडमिनिस्ट्रेशंस के लिए। और ये जो drops आते हैं इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशंस के लिए ये जनरली पीडियाट्रिक के लिए आते हैं। और ये जो drops होते हैं ये फॉर्मुलेशंस होते हैं विटामिन ए एवं विटामिन डी का ऑयल सॉल्युबल विटामिन्स होता है। आइए अब हम ड्रोजेस के बारे में स्टडी करते हैं। ये जो ड्रोजेस होता है ये भी एक monophasic liquid dosage form का एग्जाम्पल्स होता है। और ये जो ड्रोजेस होता है यह एक सिंपल सॉल्यूशंस होता है या फिर हम कह सकते हैं सिंपल मिक्सचर होता है जो कि कंटेन किया होता है एक सिंगल डोज को एक कंटेनर में। और ये जो हमारा ड्रोजेस होता है इसमें जो प्रत्येक हमारा डोज है इसको हम एक सेपरेट सेपरेट बॉटल में कंटेन करते हैं। और ये जो इसका मैक्सिमम वॉल्यूम होता है एक कंटेनर का वो होता है 15 ml। साथ ही ये जो हमारा ड्रोजेस होता है इसके बॉटल पे जो लेबलिंग होती है उस पर हमें इसेंशियली मेंशन करना पड़ता है कि उसके स्टोरेज कंडीशंस के बारे में। साथ ही ये जो हमारा ड्रोजेस होता है इसकी एक्सपायरी डेट काफ़ी शॉर्ट होती है, अप्रॉक्स 48 आवर्स। वहीं जो हमारा ड्रोजेस डोजेज फॉर्म के एग्जांपल्स की बात करें तो उसमें आता है हमारा इपिकेकुन्हा इमेटिक ड्राउजेस। ये जो इपिकेकुन्हा होता है इसका इस्तेमाल हम वोमिटिंग को इंड्यूस करने के लिए करते हैं। जैसे कि कोई भी पर्सन अगर एक्सीडेंटली पॉइजनस मटेरियल को एडमिनिस्टर्ड कर लेता है तो उस पॉइजनस मटेरियल को हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम से रिमूव आउट करने के लिए हम वोमिटिंग को इंड्यूस करते हैं। और ये जो वोमिटिंग इंड्यूस करते हैं वो इपिकेकुन्हा के मदद से करते हैं। और ये जो इपिकेकुन्हा है ये ड्राउजेस के फॉर्म में अवेलेबल्स है। और ये जो इपिकेकुन्हा है इसका जो प्रत्येक डोज है उसको हम एक सेपरेट बॉटल में फिल करते हैं और जिसका अप्रॉक्स टोटल वॉल्यूम होता है वो 15 ml होता है।